तरस्मी तिथी को जो तुलसी की धंडी को घी में भिगो कर अपनी कामना करकर भगवान के सामने दिये में रखकर जला देता है दिये की तरह उससे आर्थी उतार देता है करते हैं उसका जनम दूसरी बार प्रत्री पर नहीं होता वो भगवान के गोलों के धाम में जिंदगी प्रठी एक राजमान को चाथा है बहुत तकलीफ है और नी हो रा काम बहुत दिनों यह नहीं हो रा हरा मुंग ले जाओं मुंग के दाने तो रेते हैं घर में केवल 31 मुंग के दाने लेकर जाई एक यख स्षावल के दाने लेकर और 31 ही बेलख़ लेकर जाइए शंकरजी के मंदिर में जाओ तीन चीज़ लेकर जाओ मूं के दाने चावल बेलख़़़्ट चावल जो 31 लेकर गए हो अपनी कामना करकर शंकरजी की देली पर रख़ दो जो खटप़ कहीं पर भी ये कांत में उसको रख दिया जा मूं के जो दाने लेकर गए हो 31 वो नंदी के पास में जो नंदी का पाउं उचा रहता है उस पाउं के पास रख दीजिए और जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो वो 31 बेल पत्र अशुक सुन्दरी वाली जो जो पर जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो अपनी कामना करकर पीला चंदन लाल चंदन लगाकर उस पर समर्पित करते जाओं उसकी डंडी जहां से पानी बैता है उस और होना चाहिए आप निवेदन करकर देखो अपने आप आपका काम हो गया होगा बाबा से निवेदन को करो क्यों भटा केवल दस्मी चाहिए उजालकी हो चैंदेरी की कौन से महादेव का नाम लेना है श्रम भेश्वर महादेव व्यक्ति चडचड करता है क्रोध करता है गुस्सा करता है महाराद संकर भगवान का श्रम भेश्वर महादेव का नाम लेकर 31 बेल पत्र जिस व्यक्ति को क्रोध आता है उस व्यक्ति का स्मर्ण करकर आखा चावल मतलब सेगे चावल के साथ एक एक बेल पत्र 31 बेल पत्र करकर शिवजी के शिवलिंग कर समर्पित करी जाती है मात्र तस्मी की तिथी के लिए, केवल तस्मी, चाय उजाला की हो, चैन्देरे की हो, कौन से महादेव का नाम लेना है, च्रम भेश्वर महादेव, छोटे-छोटे बच्चे रहते हैं, कुछ-कुछ बच्चों को माता जवर्जती के भोजन कराती है, खिलाती है, ठोकी, मारती, खि मुक में दो, और कॉमिटिंग कर देते हैं, बच्चों के लिए, या जिस व्यक्ति को भोजन बच्चता नहीं है, उदर में एसलिकी रहती हो, और जलन टाइप की होती हो, उसके लिए भी श्रम भेश्वर महादेव का स्मगण, श्रम भेश्वर महादेव के ठीक सामने आथ शमी के ग्यारा पत्ते कलस को छुआ कर संकर्थ भगवान के शिविलिंग पर श्रम भेश्वर महादेव के नाम से चड़ा देजी, उस जल को उठा कर लियाए, एक राक्तरी तक घर के अंदर रखना है, उस जल को श्रम भेश्वर महादेव का नाम लेकर, जिस व्यक्ति को अश्रिटी होती हो, या उदर खराब रहता हो, या भोजन नहीं पचता हो, या पेट से जुड़ी होई प्रावलम हो, या बच्चों को भोजन कराते हैं और वो मेंटिंग कर देते हो, ऐसे बच्चे को या भोजन नहीं भारा हो, ऐसे व्यक्ति को उस जल को सुबेरे दोप और शाम तीन बार शंबहिशुर महादयों का नाम लेकर आचमन कराना प्राड़म करदो, फिलाना चालू कर दीजिए, तीन या चार दिन पिलाओगे, अपने अप उदर में भी आनंद रहेगा, बच्चा भोजन करना भी प्राड़म कर देते हो, जाओधा करोड सोने की मु अगवान के शिवलिंग पर उसको संदार करो, केबल चड़ाना नहीं है, जब शहद में दुख जाएगा तो वो चिपक जाएगा, शिव का संदार करो, क्या होगा इससे, तो यह को कुरान करती है, नर्वदा कुरान करती है, शंकर का जब हम शमी के टत्थे को शहद में orial चड़्ओ है, तो करती है, अगर मित्पर उसको हाएगा, तो यह क्यों कैबल स्राम्न के में में रह सकते हैं, आग उन्हेक क्यों कोी महीं में रह सकते हैं, वी तो महीं में काले, क से सत्थे करना कौन से मुद्द करता है, क्यों के अगर उसको कम देश बब भूझकर। महादेव का नाम लेकर 31 ब्यत्ती को पुरोद आता है उस व्यत्ती का इसमन करकर आखा चावल मत्रा सीच चावल के साथ 31 बिलपत्र करकर शिवजी के शिवलिंग पर समर्थित करें जाती है, मात्र दस्वी की तिथी के लिए, क्योंसे महारियों का नम लेना है, च्रंदहिश्वर महारियों, छोटे-छोटे बच्चे रहते हैं, कुछ-क्री बच्चों को माता जवरी स्थी के भौजन कराती है, खि कि एक उपिछ बच्ची ऐसे रहते हैं वो खाई नहीं पाते हैं मुखमेदों और कोमिटिंग कर देते हैं उल्टी चल देते हैं इसे बच्ची चुनी है या जिस व्यत्यकों भोजन पच्टा नहीं हो और उदर में एस लेटी व्यत्यों और जलंग प्थे हो उसके लिए श्र शंबेश्वर महादियों के ठीक सामने अथा भगवान संकर के किसी भी शिवलिंग के सामने एक तांबे के लोके में जल रख लीजिए तो जल के अंदर तीन बिलपत्र डाल दीजिए एक ठीकल का पत्ता डाल दीजिए शमी के ग्यारा पत्ते कलस को छुआकर संकर भगवान के शिवलिंग पर शंबेश्वर महादियों के नाम से चड़ा देजिए उस जल को उठा कर लियाए एक रात्री तक घर के अंदर रखना है उस जल को शंबेश्वर महादियों का नाम लेकर जिस व्यक्ति को अईस्दिटी होती हो या उदर खराब रहता हो या भोजन नहीं क से दोपर शंब तीन बार संबहिश्वर महादियों का नाम लेकर आच्मन कराना प्रादम कर दो पिलाना चालू कर दीजिए तीन या चार दिन पिलाओगे अपने अधर में भी आनंद रहेगा बच्चा बोजन करना भी प्रादम कर देगा गी का दिया हतेली में रखतर दरवाजय के बाहर उस दिये ko हतेली में रखतर चंध्र का दरशन रातरी के बारादमिट दिये की लो में चंद्र का दरुऌन करते हैं उससे जोत परवल होती है कि आंधरी बाट्रा दिम्त होगा जाड़ा dalे का उसी में जोती या चार हों ते 집에 चार दिन का क्रम बढ़ता जाता केवल डस्मीचाइफ उजाले की हो Changi कौन से महादेव कडिया है श्रमभेश्वरा महा जो जब फ्यक्ति चِर्चिट करता है क्रोध करता है गुससा करता है संक्रवर्डवान का श्रमभेश्वर महा देव का नाम लेकर फैक्तिस बेलपत्र जिस व्यक्ति को कुरोध आता है उस व्यक्ति का इस्मर्ण करकर आखा चावल मतलब सेगे चावल के साथ एक एक बेलपत्र 31 बेलपत्र करकर शिवजी के शिविलिंग पर समर्पित करी जाती है मात्र दस्मी कितिथी के लिए केवल दस्मी चाहे उजाला की हो चैन्जेरी की कौन से महादेव का नाम लेना है श्रम भेश्वर महादेव शिवजी का ही चोटे चोटे बच्चे रहते हैं कुछ-कुछ बच्चों को माता जवर्ज्टी के भोजन कराती है खिलाती है धोक की मार की खिलाती है कुछ-कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं वो कुछ खाई नहीं पाते मुक में दो और वोमेटिंग कर देते हैं कर लिए ऐसे बच्चों के लिए या जिस व्यक्ति को भोजन पच्ता नहीं और उदर में पैसलेटी रहती हो और जलन टाइप की हो उसके लिए भी श्रमविशी ओर महादेव का सिमर्ण है उ emz 6 अधाइद कि तीक सामने एक कांबे के लोके में जल रख लीजिए और जल के अंदर तीन बेल पत्र डाल दीजिए एक पिपल का पत्तर डाल दीजिए शमी के ग्यारा पत्ते कलस को छुआ कर संकर्ज भगवान के शिवलिंग पर श्रम्भेश्वर महादेव के नाम से चड़ा दीजिए उस जल को उठा कर लिया है एक राक्तरी तक घर के अंदर रखना है उस जल को स्रमबेश्वर महादेव का नाम लेकर जिस व्यक्ति को ऐस्रिकी होती हो या उदर खराब रहता हो या भोजन नहीं पचता हो या पेट से जुड़ी होई प्रावलम हो या बच्चों को भोजन करा प्रावलम कर दो पिलाना चालू कर दीजिए तीन या चार दिन पिलाओगे अपने उदर में भी आनंद रहेगा बच्चा भोजन करना भी प्रावलम कर देगा श्रमबेश्वर महादेव को जो तुलसी की धंडी को घी में भिगो कर अपनी कामना करकर भगवान के सामने दि अपनी की तरह उससे आर्थी उतार देता है करते हैं उसका जनम दूसरी बार प्रत्री पर नहीं होता वो भगवान के घॉलों के धाम में जिंदगी भर के लिए विराजमान हो जाता है बहुत तकलीफ है और नहीं हो रहा काम बहुत दिनों से लगया हो नहीं हो रहा हरा मूंग ले जाओ मूंग के दाने तो रहते हैं गर में केवल 31 मूंग के दाने लेकर जाए 31 चावल के दाने लेकर जाए और 31 ही बिलपत लेकर जाए शंकर जी के मंदिर में जाओ तीन चीज चावल जो 31 लेकर गए हो अपनी कामना करकर शंकर जी की देली पर रख दो जो खटपट कहीं पर भी ये कांत में उसको रख दिया जा मूं के जो दाने लेकर गए हो 31 वो नंदी के पास में जो नंदी का पाउं उचा रहता है उस पाउं के पास रख दीजिए और जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो वो 31 बेल पत्र अशुक सुंदरी वाली कामना करकर पीला चंदन लाल चंदन लगाकर उसके समर्पित करते जहां उसकी डंडी जहां से पानी बैता है उस और होना चाहिए आप निवेदन करकर देखो अपने आप आपका काम हो गया होगा बाबा से निवेदन को करो क्यों भटकर केवल दस्मी चाहिए उजालती हो चाहिए कौन से महादेव का नाम देना है श्रम भेश्वर महादेव व्यक्ति चिर्चिड करता है उस व्यक्ति का इस्मर्ण करकर आखा चावल मतलough सेगेचावल के साथ एक इक बेलपत्र एक तीस बेलपत्र करकर शिवजी के शिवलिंग पर समर्तित करी जाती है मात्र दस्मी की तितिoure के लिए किवल दस्मी चाये वुजालक की हो चांदेरे की कौन से महादेव का नाम लेना है च्रम भेश्वर महादेव चोटे शोटे बच्चे रहते हैं ख़िलाती है धोकी मारमार्ती खिलाती है कुछ-कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं, वो कुछ खाई नहीं पाते हैं, मुख में दो और कॉमेटिंग कर देते हैं, इसे बच्चों के लिए या जिस व्यक्ति को भोजन बच्ता नहीं है, उदर में एसलिक देती हो और जलन टाइप की होती हो, उसके लिए भी श्रमबेश्व डाल दीजिए, एक पीपल का पत्तर डाल दीजिए, शमी के ग्यारा पत्ते कलस को छुआ कर संकर भजवान के शिविलिंग पर श्रमबेश्वर महादेव के नाम से चड़ा दीजिए, उस जल को उठा कर लियाए, एक रात्री तक घर के अंदर रखना है, उस जल को श्रमबे बच्चों को भोजन कराते हैं और वो वोमेंटिंग कर देते हो, ऐसे बच्चे को या भोजन नहीं भाराओ, ऐसे व्यक्ति को उस जल को सुवेरे दोपर शाम तीन बार शंबेश्वर महादेव का नाम लेकर आचमन कराना प्रारम कर दो, पिलाना चालू कर दीजिए, तीन अधर में भी आनन्द रहेगा, बच्चा भोजन करना भी प्रारम है, दस्मीति थी को, चाओधा करोड सोने की मुद्रा का फल एक शमी के पत्ते में होता है, दस्मीति थी को, शमी के पत्ते को चाहिए 21 हो, 11 हो, 51 हो, उसको शहद में डुगो कर, संकर भगवान के पर उसको संगार करो, केबल चड़ाना नहीं है, जब शहद में डुग जाएगा, तो वो चिपक जाएगा, शिव का संगार करो, क्या होगा इससे, तो यह को कुरान करती है, नर्वदा कुरान करती है, संकर का जब हम शमी के पत्ते को शहद में डुगो कर संगार करते हैं, स तब कर्दिये से मुंती हो यह केवल स्रामण के महीने में किया जैका है इसके जवट के ही कोई महीने में नी कर सकते हैं केवल दस्मीच, चाय उजाले की कर्ण चैंदेले की कर्ण एक ही बार करना है जबन से महादेव का नाम देना है श्रमभेश्वर महादेव का नाम लेकर 31 बेलपत्र जिस व्यत्री को कुरोद आता है उस व्यत्री का स्मर्ण करकर आखा चावल मतलब सेजे चावल के साथ एक एक बेलपत्र करकर शिवजी के शिवलिंग पर समर्थित करे जाती है मात्र दस्मी की तिथी के लिए क्यों से महादेव का नाम लेना है च्रंड भीश्वर महादेव चोटे बच्चे रहते हैं कुछ-कुछ बच्चों को माता जवर्श्टी के भूजन कराती है खिलाती है कुछ-कुछ बच्च इसके रहते हैं कुछ-कुछ ठाई नहीं पाते हैं मुकमед बो और कॉमपिटिंग तर दे तो ऑब्हद की वत्यों अजसे बच्चों को ब эфф ऑषजन वच्वर्चता नहीं होती है कोई है तुन्दर व्यात्यन बढदन किया है श्रम्भाइश्वर महादेव के ठीक सामने अथाथ भगवान संकर के किसी भी शिवलिंग के सामने ताम्बे के लोटे में जल बत लीजिए तो जल के अंदर तीन विलपत्र डाल दीजिए एक ठीकल का पत्तर डाल दीजिए शमी के 11 पत् प्रत्तर डाल तरीकत हर के अंदर रखना है उस जल को संबेश्वर महादेव का नाम लेकर जिस व्यक्ति को अषिनती हो या खुदर खराब रता हो या भोजन नहीं कर सता हो या पेट से जुड़ी नहीं प्रावलम हो या बच्चे को बच्चे को या भोजन नहीं भार वे सिल्यक्ति को उस जलको सुवेरे दोपर शाम तीन बार स्रमभिशुर महद्यों का नाम लेकर आच्मन कराना प्रादम कर दो पिलाना चालू कर दीजिए तीन या चार दिन पिलाओ गए अपने अपने उडर में भी आनंद रहेगा बच्चा बोजन करना भी प्रादम कर देगा दिये की रातनि के बारा बे दीए की लो में चंदर का द्रेशन करते हैं इससे जोड प्रवल होती है हमारे या तो होगा वह नौमी की रात्री बारावजे या दश्मी की रात्री की बारावजे चंदर का दर्शन दीप घी का हाथ में जला कर नाम गोतर अपना बोल कर नर्सिंग भगवान का इस्मर्ण करकर जोती में चंदर का इस्मर्ण करकर दर्शन किया जाता मेत्र कमजोर हो तो तीन या चार दिन में जोतियों का क्रम बढ़ना प्रादम होता है वाईसे तो पंदरा दिन का लिखाए परश्यु महापुराण करती है तीन चार दिन का क्रम बहुत होता है केवल दस्मी चाय उजाला की हो चैंदेरे की कौन से महादेव का नाम लेना है श्रम भेश्वर महादेव का नाम लेकर 31 वेलपत्र जिस व्यक्ति को कुरोद आता है उस व्यक्ति का इस्मर्ण करकर आखा चावल मतलब सेग चावल के साथ एक एक बेलपत्र करकर शिवजी के शिवलिंग पर समर्थित करी जाती है मात्र दस्मी की तिथी के लिए केवल दस्मी चावल उजाला की हो चैन्देरी की कौन से महादेव का नाम लेना है श्रम भेश्वर महादेव शिवजी का है चोटे चोटे बच्चे रहते हैं कुछ- और वमिटिंग कर देते हैं उल्टी कर देते हैं ऐसे बच्चों के लिए या जिस व्यक्ती को भोजन भचता नहीं है और उदर में एसलेटी रहती हो और जलन टाइप की होती हो उसके लिए भी श्रम भेश्वर महादेव का समर्ण है उंदर व्यक्ष्वर महादेव के ठीक सामने आथा कि भगवान संकर के किसी भी शिवलिंग के सामने एक कांबे के लोटे में जल रख लीजिए वो जल के अंदर टीन बेल पत्र डाल दीजिए एक पितल का पत्तर डाल दीजिए शमी के ग्यारा पत्ते कलस को छुआ कर संकर्ज बगवान के शिवलिंग पर श्रमभेश्वर महादेव के नाम से चड़ा दीजिए उस जल को उठा कर लियाईए एक रात्री तक घर के अंदर रखना है उस जल को श्रमभेश्वर महादेव का नाम लेकर जिस व्यक्ति को ऐस्रिकी होती हो या उदर खराब रहता हो या भोजन नहीं करता हो या पेट से जुड़ी होई प्रावलम हो या बच्चों को भोजन कराते हैं और वो वोमेंटिंग कर देते हो ऐसे बच्चे को या भोजन नहीं भारा हो ऐसे व्यक्ति को उस जल को सुवेरे दोपर शाम तीन बार स्रम्भेश्यूर महादेव का नाम लेकर आचमन कराना प्रारम कर दो पिलाना चालू कर दीजिए तीन या चार दिन पिलाओगे अपने अपने उदर में भी आनंद रहेगा बच्चा बोजन करना भी प्रारम कर देगा श्रम्भेश्यूर महादेव रस्मी तिथी को जो तुलसी की ठंडी को घी में भीगो कर अपनी कामना करकर भगवान के सामने दिये में रखकर जला देता है दिये की तरह उससे आर्थी उतार देता है करते हैं उसका जनम दूसरी बार प्रत्री पर नहीं होता वो भगवान के गोलों के धाम में जिंदगी भर के लिए विराजमान हो जाता है बहुत तकलीफ है और नहीं हो रहा काम बहुत दिनों से लगया हो नहीं हो रहा हरा मूंग ले जाओ मूंग के दाने तो रहते हैं गर में केवल 31 मूंग के दाने लेकर जाईए 31 चावल के दाने लेकर जाईए और 31 ही बेलपत लेकर जाईए शंकर जी के मंदिर में जाओ तीन चीज़ लेकर जाओ मूं के दाने चावल दिलपत चावल जो 31 लेकर गए हो अपनी कामना करकर शंकर जी की देली पर रख दो जो खट पर कहीं पर भी ये कांत में उसको रख दिया जाओ मूं के जो दाने लेकर गए हो 31 वो नंदी के पास में जो नंदी का पाउं उचा रहता है उस पाउं के पास रख दीजिए और जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो वो 31 बेल पत्र अशुक सुन्दरी वाली जो वहाँ पर 31 बेल पत्र लेकर गए हो अपनी कामना करकर पीला चंदन लाल चंदन लगा कर उस पे समर्पित करते जाओ उसकी डंडी जहां से पानी बैता है उस ओर होना चाहिए आप निवेदन करकर देखो अपने आप आपका काम हो गया होगा बाबा से निवेदन को करो क्यों भटर केवल दस्मी चाहिए उजालकी हो चैंदेले की कौन से महादेव का नाम लेना है श्रम भेश्वर महादेव व्यक्ती चरचिर करता है क्रोद करता है गुससा करता है नाम लेकर इकतिस बेल पत्र जिस व्यक्ती को क्रोद आता है उस व्यक्ती का स्मर्न करकर आखा चावल, मतलब सेगे चावल के साथ एक एक बेल पत्र, एक त्स बेल पत्र करकर, शीवजी के श्विलिंग पर समर्टित करी जाती है, मात्र दस्मी की तितीके लिए, केवल दस्मी, चाई उजाला की हो चाहिंदेरे की, कौन से महादेव का नाम लेना है, च्रमभेश्व ऑफ चेज़डे रहते हैं कुछ-कुछूट बच्चे इसे बच्चों के लिए या जिस व्यक्ति को और शिवरात्री 29 यही महिना उदर में इस जलसमत्रिती हो और जलन दाइप की होटी हो उसके लिए भी श्रमभेश्वर महादेव का स्मरण श्रमभेश्वर महादेव के ठीक सामने आताच भगवान शंकर के किसी भी शिवलिंग के सामने एक ताम्बे के लोके में जल रख लिए। जल को श्रम्भेश्वर महादेव का नाम लेकर जिस व्यक्ति को ऐस्रिकी होती हो या उदर खराब रहता हो या भोजन नहीं पचता हो या पेट से जुड़ी हुई प्रावलम हो या बच्चों को भोजन कराते हैं और वो मेंटिंग कर देते हो ऐसे बच्चे को या भोजन नह भी आनंद रहेगा बच्चा भोजन करना भी प्राव दस्मी तिथी को 14 करोड सोने की मुद्रा का फल एक शमी के पत्ते में होता है शमी के पत्ते को चाहिए 21 हो 11 हो 51 हो उसको शहद में डुगो कर संकर भागवान के शिवलिंग पर उसको श्रंदार करो केबल चड़ाना नह क्या होगा इससे तो लित कुराण करती है नरवधा कुराण करती है संकर का जवा हम शमी के पत्ते को शहद में डुगो कर शंख करते हैं शंकर करते हैं इसने मेरा स्वर्यमाण महीने में संख कर भाला है इसके जबत के ही कोई महीने में नहीं कर सकते हैं और निका बाद मैं कहोगे कि हमको हर महीने कर लो केवल सुनावण की दस्मीचाय उजाले की कर लो चैंजरे की कर लो एक ही बार करना है केवल दस्मीचाय उजाला की वो चैंजरे की कुन से महादेव का नाम देना है श्रम भेश्वर महादेव व्यत्ति चिर्चड करता है त्रोध करता है विश्वर करता है महारा संकर भगवान का श्रम भेश्वर महादेव का नाम लेकर 31 बेलपत्र जिस व्यत्ति को प्रोध आता है उस व्यत्ति का स्मर्ण करकर आखा चाव के साथ 31 बिलपत्र करकर शिवजी के शिवलिंग कर समर्थित करें जाती है मात्र दस्मी की तिठी के लिए खर्ण दस्मी चाय उजालती वह जैंजेरेका कौन से अधियों का नम लेना है चेंड वहादियों चोटे चोटे बच्चे रहते हैं है कुछ-कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं वह कुछ खाई नहीं पाते हैं मुकमे दो और कॉमिटिंग कर देते हैं उल्टी कर देते हैं इस विडियो इसे भक्तियों कि यह जिस व्यत्ती को भोजन पचता नहीं और उदर में एसलेटी व्यत्ती हो और जलंग की होती हो उसके लिए श्रम्बेश्वर महादेव कर स्मगने मादे तुंदर व्यात्यन दिया है कि श्रम्बेश्वर महादेव के ठीक सामने अथा भगवान संकर के किसी भी शिवलिंग के सामने ताम्बे के लोते में जल रख लीजिए तो जल के अंदर तीन विलपत्र डाल दीजिए एक ठीकल का पत्तर डाल जिए शमी के यारा पत्ते कलस को छुआ कर संकर भग उस जल को संबेश्वर महादेव का नाम लेकर जिस व्यक्ति को अईसलिटी होती हो या उदर खराब रहता हो या भोजन नहीं करस्ता हो या पेट से जुड़ी हो प्रावलम हो या बच्चे को भोजन कराते हैं और वो बोनतीं कर देते हो ऐसे बच्चे को या भोजन नहीं भी आननद रहेगा बच्च्चा भोजन करना भी प्रावम कर देगा कर देगा Oooh दस्मी की रातरी के मारा वजे टूट होती है या तो नुवी की रातरी बारा वजे या दश्मी की राक्री की बारावजे, चंदर का दर्शन, दीप घी का हाथ में जला कर, नाम गोतर अपना बोल कर, नर्सिंग भगवान का इस्मर्ण करकर, जोती में चंदर का इस्मर्ण करकर दर्शन किया जाता, मेत्र कमजोर हो तो, तीन या चार दिन में जोतियों का क्रम जब कोई व्यक्ति चिरचड करता है, क्रोध करता है, गुसा करता है, अमारा शंकर भगवान का श्रम्भेश्वर महादेव का नाम लेकर 31 बेलपत्र जिस व्यक्ति को कुरोध आता है उस व्यक्ति का इस्मर्ण करकर आखा चावल मतलब सेगे चावल के साथ एक एक बेलपत्र 31 बेलपत्र करकर शिवजी के शिविलिंग पर समर्पित करी जाती है मात्र दस्मी की तिथी के लिए केवल दस्मी चाय उजालर की हो चाहन जेरे की कौन से महादेव का नाम लेना है श्रम भेश्वर महादेव शिव जी का ही चोटे चोटे बच्चे रहते हैं कुछ-कुछ बच्चों को माता जवरज्टी के भोजन कराती है खिलाती है, ठोकी मारती खिलाती है, कुछ-कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं, वो कुछ खाई नहीं पाते हैं, मुख में दो और वोमिटिंग कर देते हैं, उल्टी कर देते हैं, ऐसे बच्चों के लिए या जिस व्यक्ति को भोजन पचता नहीं है, और उदर में पैसलेटी रह होती हो, और जलन टाइप की होती हो, उसके लिए भी श्रमवेश्वर महादेव का स्मरण है, उन्दर व्यक्तियान बढ़न किया है, श्रमवेश्वर महादेव के ठीक सामने, आठाट बगवान संकर के किसी भी शिविलिंग के सामने, एक कांबे के लोके में जल रख लीजि उस जल को उठा कर लिया है, एक राक्री तक घर के अंदर रखना है, उस जल को स्रमवेश्वर महादेव का नाम लेकर, जिस व्यक्ति को ऐस्रिकी होती हो, या उदर खराब रेता हो, या भोजन नहीं पचता हो, या पेट से जुड़ी होई प्रावलम हो, या बच्चों को आते हैं और वो वोमेंटिंग कर देते हो, ऐसे बच्चे को या भोजन नहीं भारा हो, ऐसे व्यक्ति को उस जल को सुबेरे दोपर शाम तीन बार श्रमवेश्वर महादेव का नाम लेकर आच्मन कराना प्रारम कर दो, पिलाना चालू कर दीजिए, तीन या चार दिन पिला के अपने अधर में भी आनंद रहेगा, बच्चा बोजन करना भी प्रागम कर देगा, श्रमवेश्वर महादेव का दो, पिलाधिय। झाल झाल